Hello friends, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon, Jaipur Doorbeen hospital. दोस्तों बात करते हैं आज ENT के अंदर जो EAR से रिलेटेड कॉमन प्रॉब्लम्स हैं, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमें प्रॉब्लम आती हैं और उसका क्या उन प्रॉब्लम्स का मैनेजमेंट है। बट दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले ऐसे अनेक उपयोगी वीडियोज़ का समय समय पे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों बात करते हैं EAR. दोस्तों गॉड ने जो ह्यूमन बीइंग को एक सबसे बड़ी स्ट्रेंथ जो दी है वो है थिंकिंग, और थिंकिंग के लिए हमें अच्छे से सुनाई ज़रूरी है जिससे हम उस पर थिंक कर सकें। सो दोस्तों जो हमारा EAR है उसके अंदर क्या-क्या कॉमन प्रॉब्लम हो सकती हैं, अगर हम डिवाइड करते हैं तो ब्रॉडली जो है वो तीन जो है प्रॉब्लम जो है कॉमनली हमारे EAR में अफेक्ट होती हैं। दोस्तों number one decrease hearing, number two ear discharge, कान से जो है डिस्चार्ज निकलना, एंड नंबर तीन वर्टाइगो और टिनाइटिस। सो दोस्तों ये तीन जो प्रॉब्लम है यूजुअली हमारे कान से रिलेटेड हैं। अगर हम बात करते हैं नंबर वन डिक्रीज हियरिंग, हमें सुनाई का कम देना बहुत कॉमन है, कभी ना कभी ना किसी को फैमिली में या खुद को भी हमें। सो, अगर हम बात करते हैं डिक्रीज हियरिंग के दोस्तों कारण हैं तो उसमें हो सकता है एनाटॉमिकली हमारा जो कान की बनावट में प्रॉब्लम हो सकता है। बहुत बार क्या है जो हमारे कान के अंदर जो है हमारा जो पर्दा होता है उससे बाहर जो हमारा कैनाल है उस कैनाल में वैक्स का बनना होता है, वैक्स के कारण जो है पूरा EAR ब्लॉक हो जाता है। और दूसरा कई बार क्या होता है कि अगर बच्चों में बात करते हैं तो बहुत बार क्या है हिडन फॉरेन बॉडीज़ भी क्या है कि कान के अंदर कैनाल के अंदर बेसिकली डिक्रीज हियरिंग का कारण होती हैं। दोस्तों इसके आगे अगर हम चलते हैं तो जो हमारा EAR ड्रम होता है जिसको हम टिम्पेनिक मेम्ब्रेन बोलते हैं, बहुत बार जो EAR ड्रम के अंदर प्रॉब्लम के कारण भी डिक्रीज हियरिंग हो सकता है। क्या-क्या EAR ड्रम में प्रॉब्लम हो सकती है? हो सकता है हमारा जो EAR ड्रम है उसके अंदर होल हो, पर्दे के अंदर छेद हो, हो सकता है हमारा जो EAR ड्रम है वो चिपका हुआ हो, हो सकता है EAR ड्रम के आगे जो बहुत तीन छोटी-छोटी बोन होती हैं मैलियस, इंकस, स्टेपिज, बहुत बार क्या है उनका जो है डैमेज हो जाना भी हो जाता है। और बहुत बार क्या है कि इसके आगे जो हमारी आवाज़ को ब्रेन तक जो हमारी नर्व लेके जाती है वो भी वीक हो जाती है, उसका जो कमजोरी हो जाती है उसके कारण भी डिक्रीज हियरिंग होती है। सो ये मोटे-मोटे क्या है डिक्रीज हियरिंग के दोस्तों रीजन है। इसके अलावा अगर दूसरी प्रॉब्लम का बात करते हैं EAR डिस्चार्ज, कान के अंदर पानी आना, वो हो सकता है कि सिंपल फ्लूइड भी हो सकता है, हो सकता है कि वो पस भी हो सकता है, हो सकता है वो ब्लड भी हो। दोस्तों मोस्ट कॉमन जो है EAR डिस्चार्ज का जो रीजन है वो है इन्फेक्शन।
पार्टिकुलरली कोई भी इन्फेक्शन के कारण EAR डिस्चार्ज होता है। सेकंड, बहुत बार क्या होता है कि हमारा कान का जो पर्दे के अंदर जो होल होता है, छेद होता है, तो जो हमारा EAR के अंदर EAR ड्रम में जो हमारा प्रोटेक्शन होता है वो डैमेज होता है, उसके कारण भी जो है वो कान के अंदर जो है वो डिस्चार्ज हो जाता है। बहुत बार दोस्तों कान के अंदर जो है कोई मांस बन जाता है या कोई ट्रॉमा के कारण, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है या सडन स्लैपिंग है जिसके कारण कान के पर्दे में होल होता है, तो ब्लडी डिस्चार्ज और ब्लड भी जो है वो बेसिकली कान के पर्दा के फटने के कारण हमारे को डिस्चार्ज हो जाता है। एंड बहुत बार अगर आपको सीवियर एक्सीडेंट या बड़ा कोई ट्रॉमा होता है तो हमारे ब्रेन का पानी भी जो है कान से निकलता है, जिसको अपन सी एस एफ ओटोरिया बोलते हैं। सो दोस्तों ये कॉमन रीज़न है कान से EAR डिस्चार्ज होने के। आ, जो हमारी तीसरी प्रॉब्लम है वर्टाइगो और टिनाइटिस। दोस्तों वर्टाइगो एक बड़ी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम होती है। जैसे हमारा गॉड ने हमारा जो EAR बनाया हुआ है उसके दो काम हैं, just to provide hearing to the body, सुनाई देना, और दूसरा हमारी बॉडी का बैलेंस बनाना। सो, ये जो दूसरा जो वर्क है वो हमारा जो अंदर वाला EAR है, जिसको आंतरिक EAR बोलते हैं, इनर EAR, उस इनर EAR के अंदर कोई प्रॉब्लम होती है, कोई इन्फेक्शन होता है, उसके कारण हमारे को वर्टाइगो होता है। लगता है हम खुद घूम रहे हैं या हमारा सराउंडिंग घूम रहा है, जिसको हम चक्कर आना बोलते हैं। ये वर्टाइगो के मोस्ट कॉमन रीजन होते हैं। अदरवाइज जो हमारे चक्कर आते हैं, वर्टाइगो होते हैं, उसके और भी कई सारे कारण होते हैं, जिनमें मानो हम ब्लड प्रेशर भी एक रीज़न होता है, कम बीपी का होना, पोस्चरल जो है वो ए, कोई पार्टिकुलरली एक पोजीशन होती है जिसमें हमें वर्टाइगो होती है, ये भी अलग-अलग रीज़न होती है। बहुत बार हमारे को सर्वाइकल के कारण भी जो है वो, एंड बहुत बार इमोशनल कोई लाइबिलिटीज़, कोई प्रॉब्लम होती है, उनके कारण भी चक्कर आते हैं। इसके अलावा एक जो रिलेटेड प्रॉब्लम है दोस्तों वो है बेसिकली टिनाइटिस। टिनाइटिस मतलब ringing sound in the ear, कान के अंदर सही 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 आवाज़ आना। एंड जब पेशेंट एकांत में होता है तो उसके कान से उसको साउंड परसीव होती है, that is the subjective tinnitus. बहुत बार क्या होता है, ऑब्जेक्टिव टिनाइटिस भी होता है, जैसे पेशेंट बैठा होता है उस पेशेंट में से क्या है आवाज़ आती है टिक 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 टिक, जैसे पुरानी हमारी घड़ियाँ होती थी, बट यूजुअली जो है वो सब्जेक्टिव टिनाइटिस होती है, उसमें पेशेंट को ही फील होता है। सो दोस्तों ये है कॉमन कारण जो हमारे बेसिकली EAR को अफेक्ट करते हैं और जिनसे हमें ये जाना जा सकता है कि मेरे को डिक्रीज हियरिंग है या मेरे को जो है EAR डिस्चार्ज हो रहा है या मेरे को वर्टाइगो है या मेरे को टिनाइटिस है। दोस्तों हम बात करते हैं इनके मैनेजमेंट की। नंबर वन, जैसे हमने बात की डिक्रीज हियरिंग, दोस्तों दोस्तों डिक्रीज हियरिंग के लिए सबसे पहले जो है हमें रूटीन हमारी एक ऑडियोमेट्री एक टेस्ट होता है जो हमें कराना चाहिए, जिससे हमें ये पता लग जाता है कि हमारे को जो है सुनाई कितना कम दे रहा है, कितना डेसिबल का हमारे को लॉस है। दूसरा, हमें चिकित्सक को दिखाने से ऑटो एंडोस्कोपी दूरबीन से जो EAR को चेक करते हैं उसे ये भी पता लग जाता है कि मेरे EAR ड्रम में कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। सो, बहुत बार जो मोस्टली केसेस में दोस्तों जो हमारा EAR वैक्स होता है उसको क्लीन करने से we get a good benefit, हमें अच्छा उससे फ़ायदा हो जाता है। मोस्टली कॉमन यही रीज़न होता है। इसके अलावा अगर ऑडियोमेट्री में हमारे को ये आ रहा है कि हमारी नर्व वीक है या आंतरिक EAR में प्रॉब्लम है या पर्दे में प्रॉब्लम है, तो उसको जो है उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। नंबर टू, जो हमारी प्रॉब्लम थी दोस्तों EAR डिस्चार्ज। अगर EAR डिस्चार्ज का मैनेजमेंट करते हैं दोस्तों, सो EAR एग्जामिनेशन के बाद हमें लगता है कि हमारा EAR ड्रम ठीक है, उसमें खाली सिंपल फंगस लगा हुआ है या कोई वैक्स के कारण इन्फेक्शन है, तो उसको क्लीनिंग किया जाता है, उसको कुछ एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं, नेजल डिकंजेस्टेंट दिया जाता है and just ask to the patient कि आपको कान के अंदर पानी नहीं जाने देना, आपका EAR ड्राई रखना है। उसमें जब भी नहाए तो पेशेंट को जो है उसको कॉटन को नारियल या सरसों के तेल में डिप करके स्क्वीज करके नहाने से पहले उसको कान में डांट लगाना चाहिए एंड जो भी DOCTOR ने आठ या दस दिन का एंटीबायोटिक का कोर्स दिया है उसको फॉलो करना चाहिए। EAR ड्रॉप अगर आपको एडवाइज किए हैं तो डालना चाहिए, एडवाइज नहीं की तो यूजुअली नहीं डालना चाहिए, क्योंकि बहुत बार क्या है कि ये देखने को मिलता है कि अननेसेसरी EAR ड्रॉप डालने से भी पेशेंट को प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। एंड इसके अलावा बहुत बार अगर कान के पर्दे के अंदर कोई प्रॉब्लम है तो उसको भी क्या है कि सर्जिकली जो है वो टिम्पेनोप्लास्टी और मेस्टोइडेक्टोमी के माध्यम से ठीक किया जाता है। दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अभी भी हमारे रूरल एरिया में अगर कान के पर्दे में अगर होल होता है और उसके कारण बार बार EAR डिस्चार्ज हो रहा है एंड पेशेंट ने दवा ली एंड वो दवा लेने के बाद जब उसका डिस्चार्ज ठीक हो जाता है एंड ही थिंक, वो सोचता है मैं तो ठीक हो गया। सो दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर आपके पर्दे में कोई डिफेक्ट है, आपके पर्दे में कोई प्रॉब्लम है तो उसको सर्जिकली DOCTOR के अनुसार रिपेयर कराना चाहिए, जिससे आने वाले समय में हमारा और हियरिंग लॉस नहीं हो और अननेसेसरी की जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो नहीं हो। दोस्तों हमारा EAR के ऊपर हमारा ब्रेन होता है और EAR और ब्रेन के बीच के अंदर बहुत पतली बोन होती है। परसिस्टेंट सालों अगर हमारे पस आता है तो बहुत बार ये मवाद जो है हमारे दिमाग में चली जाती है और उसका खामियाजा मरीज़ को भुगतना पड़ता है। बहुत बार वो आईसीयू में जाता है, ब्रेन की सर्जरी होती है, उसके बाद भी मरीज़ को नहीं बचा पाते। जो एक छोटी सी चीज़ समय पे ठीक होती तो वो आगे जाके बड़ा विकराल रूप धारण कर लेती है।
और दोस्तों आपको मैं बताऊं, आजकल जो EAR सर्जरी है वो बहुत सिंपल है। यानी पहले क्या है, EAR के अंदर पीछे जो एक इंसिजन लगाना पड़ता था और उन इंसिजन के कारण बहुत सारे लोग सर्जरी नहीं कराते थे। उनको लगता था कि कॉस्मेटिकली स्कार हो जाएगा, उनको लगता था कि मेरा कान काट दिया जाएगा। दोस्तों विज्ञान के आविष्कार के कारण आजकल एंडोस्कोपिक दूरबीन से कान की सर्जरी होती है, पीछे से कहीं आपको चीरा लगाने की ज़रूरत नहीं है। एंड हार्डली एक से डेढ़ या दो घंटे के अंदर जो है वो ये सर्जरी होती है। दो घंटे बाद डिस्चार्ज, देन उसके बाद whatever you want to do, सब कुछ आप अपना काम कर सकते हो। आर्मी एस्पिरेंट आर्मी में जा सकता है, डिफेंस पर्सन डिफेंस में जा सकता है। सो, उसमें क्या है, पीछे कहीं कोई स्कार या इंसिजन नहीं आता। अ, इसके अलावा जो हमारी दोस्तों जो थर्ड प्रॉब्लम थी वर्टाइगो, चक्कर आना। दोस्तों वर्टाइगो बड़ा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, उसके मैनेजमेंट के लिए एक वर्टाइगो वर्कअप होता है, कुछ बैटरी ऑफ टेस्ट होते हैं जिन टेस्ट के माध्यम से हमें ये पता लगाया जाता है कि इस वर्टाइगो का ये कारण है। बाकी दोस्तों मैं आपको बता दूं, बहुत बार कान के पर्दे में जो परफोरेशन होता है, बहुत बार जो इम्पैक्टेड जो बहुत दिनों से जो वैक्स होता है उसके कारण भी वर्टाइगो होता है। अगर हम प्रैक्टिस की बात करते हैं तो दोस्तों 50% केसेस के अंदर तो इन्हीं सबको ठीक करने से कान का वर्टाइगो ठीक हो जाता है। कुछ केसेस के अंदर कान के अंदर जो पर्दे में होल होता है उसके कारण भी क्या है वर्टाइगो होता है, क्योंकि हमारा जो अंदर का आंतरिक EAR है वो एक्सपोज रहता है, वो एक्सपोज EAR डैमेज होता है, उसके कारण भी वर्टाइगो होता है। तो कुछ जो है, कारण है उस कारण को ठीक किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों लास्ट जो हमारा रिंगिंग साउंड है, जो टिनाइटिस है, बहुत बार दोस्तों वो पेशेंट जो है इससे इतना परेशान होता है कि कई बार उसको साइकेट्रिक प्रॉब्लम भी क्रिएट हो जाती है। तो उसके लिए जो रिंगिंग साउंड्स का जो ट्रीटमेंट है उसमें अगर पेशेंट का जो हम ऑडियोमेट्री या जो टेस्ट कराते हैं उसमें नर्व वीकनेस आ रही है तो उस पेशेंट्स को कुछ मेडिकेशंस दी जाती हैं EAR के अंदर ब्लड फ्लो बढ़ाने की, जिससे उसको जो है वो धीरे-धीरे वो साउंड्स कम हो जाती हैं। बट बहुत बार क्या होता है, एज रिलेटेड यानी उम्र के हिसाब से कोई हियरिंग लॉस होता है या कोई EAR के ऊपर सडन स्लैपिंग हो जाता है या चोट के कारण हमारी नर्व जो वीक हो जाती है वो बहुत दिनों तक ठीक नहीं होती, बट उसका मेडिकेशन भी दिया जाता है। एंड पेशेंट्स को try to avoid that things, उसको उसको थोड़ा सा इग्नोर करना चाहिए, धीरे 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 वो अपने आप बंद हो जाती है, थोड़ा सा उसके हमारे को ध्यान हटाना चाहिए। सो दोस्तों ये है हमारे कॉमन जो ENT में EAR से रिलेटेड प्रॉब्लम्स एंड उनका मैनेजमेंट। सो दोस्तों I think this all information regarding the ear problem is useful and you can share to your family and friends and colleagues just to create awareness about the ear problem in our society. And इसके अलावा दोस्तों आपका अगर कोई क्वेश्चन है, आपका कोई सवाल है, आप मेरी वेबसाइट लॉगिन कर सकते हो Jaipur Doorbeen hospital dot com and मेरे कमेंट बॉक्स पे आप कोई सवाल पूछ सकते हो, definitely I reply. Next video में दोस्तों नोज की जानकारी के लिए हम फिर मिलेंगे एंड ऐसे ही कॉमन जो है प्रॉब्लम एंड नोज से रिलेटेड जो है उसका मैनेजमेंट का डिस्कस करेंगे। Thank you for watching.